अगर हम बात करते हैं बेटा टाइम, स्पीड और डिस्टेंस की, टाइम सभी को पता है, स्पीड सभी को पता है और डिस्टेंस सभी को पता है। अब अगर हम बात करते हैं, कई बार ना कुछ स्टूडेंट्स तो सिर्फ इस पॉइंट के अंदर कंफ्यूज होते हैं कि कहाँ पे ये डिस्टेंस है और ये स्पीड है, ठीक है। तो जो स्पीड है, स्पीड क्या होती है? Speed is finally a distance covered in a unit time period. अब बात आती है कि हाँ जी वो भी डिस्टेंस है, वो भी डिस्टेंस है, तो फिर कंफ्यूज हो जाते हैं कि हाँ जी ये लूँ मैं या फिर ये लूँ। तो उस केस में ध्यान रखो कि जो डिस्टेंस है वो यूनिट टाइम के अंदर जितना कवर हुआ है उसको हम बोलेंगे स्पीड। ओके, तो अब अगर हम डेफिनेशन देखते हैं तो डेफिनेशन देखिए, speed is the rate at which body और object travel to cover a certain distance. Certain distance is called speed of body. Speed is the distance covered by the object in unit time. Unit time, unit time कुछ भी हो सकता है। This time may be one hour, one minute, one second, it depends. Okay, तो वो क्या हो गया आपके पास में स्पीड। टाइम, टाइम क्या हो गया? The duration in hours, minutes और second spend to cover a certain distance, that is called time. And distance, simple सी बात है, डिस्टेंस तो क्या हो गया, वो पाथ है जिसको कवर करना है ना। तो the length of the path travelled by an object और a person between two places is known as distance. Done. अब अगर हम बात करते हैं स्पीड टाइम डिस्टेंस की, तो रट्टा नहीं लगाना किसी ने भी फॉर्मूलाज को, एक बार समझिए। अगर मैं कहती हूँ कि मेरे पास में एक पर्टिकुलर डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है मेरे पास मान लीजिए फाइव किलोमीटर, फाइव किलोमीटर। अब मैं एक घंटे के अंदर मान लीजिए कि फाइव किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करती हूँ। यहाँ से ए प्लेस से बी प्लेस तक जाने के लिए मुझे टाइम कितना लग रहा है? मैं कह रही हूँ कि मुझे लग रहा है एक घंटा, एक घंटा लग रहा है। और अब एक घंटे के अंदर कितना मैं डिस्टेंस कवर कर रही हूँ? फाइव किलोमीटर, फाइव किलोमीटर का डिस्टेंस कवर कर रही हूँ। अब अगर मेरे पास में, अगर मेरे पास में जो टोटल डिस्टेंस है इतना है, इतना है, मैं कह रही हूँ कि मुझे दो घंटे चलना है। कितनी देर चलना है? दो घंटे चलना है। I will devote two hours. तो टू आवर्स में मैं कितना डिस्टेंस कवर कर लूंगी? टू आवर्स के अंदर हम कितना डिस्टेंस कवर कर लेंगे? हाँ जी, तो जो डिस्टेंस कवर होगा वो कितना होगा भाई? एक घंटे में अगर मैं पाँच किलोमीटर चल रही हूँ तो दो घंटे में कितना चलूंगी? दस किलोमीटर।
पहले समझो कैसे डेवलप हो रहा है, क्लियर। अब बात आती है कि ये जो डिस्टेंस है जो पाँच किलोमीटर का है, ये कितनी देर का है, एक घंटे का है। अब जो भी डिस्टेंस मेरा एक घंटे का है, यूनिट टाइम पीरियड का है, उसको हम क्या बोलते हैं, स्पीड। दैट मीन्स व्हाट कि ये क्या है, इसको हम फाइनली क्या बोलेंगे, this is five kilometre per hour और you will say it speed. अभी मैंने स्पीड का आपको डेफिनेशन बताई है कि स्पीड क्या है, डिस्टेंस कवर्ड। क्या था ये डिस्टेंस फाइव किलोमीटर। अब मैंने कहा कि एक घंटे में मैं उस डिस्टेंस को कवर कर रही हूँ, जब मैं उसको एक घंटे में कवर कर रही हूँ दैट मीन्स कि फाइव किलोमीटर पर आवर। और जब भी मेरे पास में डिस्टेंस होता है किसमें, पर यूनिट टाइम में, तो उसको हम क्या बोलते हैं, स्पीड। अब अगर हम यहाँ पे बात करते हैं कितना डिस्टेंस कवर किया, तो मैं क्या कह रही हूँ, फाइव इंटू टू। तो ये टू क्या था मेरे पास में, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, that means this is time, okay. और ये फाइव क्या था हमारे पास में, five kilometre per hour, that means this is speed. तो फॉर्मूला क्या हुआ हमारे पास में, distance is equal to what, speed into time. Distance क्या हो गया, स्पीड इनटू टाइम। तो कोई अलग से फॉर्मूला नहीं है, सिंपल देखो डिस्टेंस हो गया स्पीड इनटू टाइम। जब आपके पास डिस्टेंस क्या है, स्पीड इनटू टाइम, तो अगर मुझे स्पीड फाइंड आउट करनी है तो स्पीड क्या होगी, डी टी इधर नीचे चला जाएगा। सेम वे अगर मुझे टाइम फाइंड आउट करना है तो टाइम क्या हो गया, distance divided by speed, okay. और जब हम इस तरह से फॉर्मूलाज की बात कर रहे हैं तो उस केस में ये देखो कि जो डी है, अगर हम देखें तो ये सारा का सारा पैरेलल ऐसे चल रहा है, है ना। That means D is directly proportional to speed, directly proportional to time. Speed ज्यादा होगी तो ज्यादा डिस्टेंस कवर होगा, टाइम ज्यादा होगा तो टाइम डिस्टेंस ज्यादा कवर होगा, ओके। सेम वे जो स्पीड है, अब यहाँ पे देखो ये क्रॉस में जा रहा है, क्रॉस में जा रहा है स्पीड और टाइम। जब क्रॉस में जा रहा है दैट मीन्स व्हाट, कि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर मेरे पास डिस्टेंस क्या है, फिक्स है, उस केस के अंदर अगर मेरी स्पीड ज्यादा होगी तो कम टाइम लगेगा, अगर स्पीड कम होगी तो ज्यादा टाइम लगेगा। That means speed and time are inversely proportional to each other, okay. ये वाला पॉइंट क्लियर है। अब देखिए यही आपके पास फॉर्मूलाज हैं। क्या फॉर्मूलाज है कि डिस्टेंस क्या है, स्पीड इनटू टाइम, टाइम क्या है, डिस्टेंस बाय स्पीड, स्पीड क्या है, डिस्टेंस बाय टाइम। अब जब भी आप क्वेश्चन को सॉल्व करते हो तो एक जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना है वो क्या है कि हमेशा यूनिट्स को सेम रखो। अगर किलोमीटर किलोमीटर में चल रहा है, है ना, तो क्या करेंगे हम, किलोमीटर में ही रखेंगे, या एक यूनिट मेरे पास किलोमीटर में एक मीटर में, तो क्या करूंगी मैं उसको सेम में कन्वर्ट कर लूंगी। सेम वे अगर टाइम की हम बात करें तो टाइम भी कहीं पे आवर है, कहीं मिनट है और कहीं सेकंड है, मान लीजिए आपके क्वेश्चन में। In that case you will, uh, convert all the time period in इस same unit, may be hour hour में आप कन्वर्ट कर लोगे, सेकंड सेकंड में आप कन्वर्ट कर लोगे, या फिर मिनट मिनट में कन्वर्ट कर लोगे, ओके क्लियर। तो क्या है अपने पास, distance is speed into time. तो उस केस के अंदर अगर मुझे चाहिए कि डिस्टेंस किस में आ रहा है, किलोमीटर में, ठीक है, किलोमीटर में। तो यहाँ पे जो स्पीड है, स्पीड भी मेरे पास में किसमें होनी चाहिए, किलोमीटर पर यूनिट टाइम, जो भी मेरे पास टाइम गिवन है। आर है तो किलोमीटर पर आर, ठीक है, मीटर में है तो क्या करेंगे, मीटर पर सेकंड, इस तरह से। क्लियर। अगर मिनट में गिवन है तो पर मिनट, डन। तो इस तरह से ही है। अगर अब हम देखते हैं इनवर्सली डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो अभी मैंने आपको फॉर्मूलाज पे बताया क्या, speed is directly proportional to distance, speed is inversely proportional to time and distance is directly proportional to time. Done. इसके लिए ये भी आपको अलग से लर्न करने की जरूरत नहीं है, जब हमें पता है कि हाँ फॉर्मूला क्या है, speed into time, that means in directly proportional, directly proportional. Okay, अब इसमें से कोई एक फॉर्मूला दूसरा ले लो। हाँ जी, क्रॉस में आ रहा है, that means what, inversely proportional. Clear. हाँ जी, अब देखो यहाँ पे अगर हम मेजरमेंट की बात करते हैं तो सभी को पता होना चाहिए कि वन किलोमीटर किसके इक्वल है, that is one thousand metre. One kilometre is equal to one thousand metre. ये मैं क्यों करवा रही हूँ, रीजन बीइंग कि सभी यूनिट्स आपको सेम रख के चलनी है, ठीक है। तो अगर मान लो मेरे पास कहीं पे किलोमीटर गिवन है और मुझे उसमें मीटर में कन्वर्ट करना है, then I will multiply by one thousand. Okay, same way hour is equal to sixty minute, one minute is equal to sixty second and one hour is equal to thirty six hundred seconds. Okay, now you should know the conversion. अगर मेरे पास में वैल्यू क्या है, किलोमीटर पर आवर के अंदर है and I want to convert it into metre per second, metre per second, तो कैसे करोगे? मान लीजिए मेरे पास जो स्पीड है that is x kilometre per hour. अभी हमें कन्वर्ट किसमें करना है, मीटर पर सेकंड में। तो अब हम क्या करेंगे, इस किलोमीटर को किसमें कन्वर्ट करेंगे, हम किलोमीटर को किसमें कन्वर्ट करोगे, मीटर में। And one kilometre is equal to what, that is one thousand metre, metre में कन्वर्ट हो गया। अब जो आर है, आर को किसमें कन्वर्ट करना है मुझे, सेकंड्स में, and one sec hour is equal to what, thirty six hundred second. तो ये पर का मतलब क्या होता है, this is finally divided by, okay, so कितना हो गया, thirty six hundred, that means x into five by eighteen. तो यहाँ पे ध्यान रखो कि जब भी आपके पास में स्पीड किलोमीटर पर आवर में है and you want to convert into metre per second, then directly multiply by five by eighteen. Okay, solve करने की जरूरत नहीं है। बट अगर माइंड से स्किप हो जाता है कि भाई फाइव बाई एटीन था या फाइव बाई सिक्सटीन था कुछ, तो सिंपल आप उसको करके देख लो, ठीक है। क्या किया है हमने, किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर दिया, आर को सेकंड में कन्वर्ट कर दिया, देन हमारे पास ये वैल्यू आ गई। ओके, सेम वे अगर मेरे पास वैल्यू किसमें है, मीटर पर सेकंड में, मीटर पर सेकंड में है, let us say S is equal to x metre per second. अभी मुझे क्या करना है, I want to convert into kilometre per hour. Kilometre per hour, metre को किलोमीटर में कन्वर्ट करेंगे, दैट मीन्स कि डिवाइड बाई वन थाउजेंड। ओके, पर सेकंड है, पर सेकंड मतलब क्या हो गया, सेकंड को आर में कन्वर्ट करेंगे, आर में कन्वर्ट करेंगे दैट मीन्स कि वन डिवाइडेड बाय व्हाट, थर्टी सिक्स हंड्रेड। अगर इसी के अंदर यहाँ पे मैं लिखती हूँ वन डिवाइडेड बाई थर्टी सिक्स हंड्रेड, तो थर्टी सिक्स हंड्रेड क्या होगा, ऊपर चला जाएगा। दैट मीन्स कि न्यूमरेटर से किस में चला गया, ये डिनोमिनेटर में चला गया, ये हो गया एटीन। दैट मीन्स क्या करेंगे हम, उसको मल्टीप्लाई कर देंगे। ओके, याद करने के लिए करना क्या है कि जब मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर रहे हैं दैट मीन्स कि स्मॉलर यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हैं तो फाइव बाई एटीन, दैट मीन्स कि स्मॉलर से मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, जब हम बिगर यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हैं तो एटीन बाई फाइव, दैट मीन्स कि बिगर से मल्टीप्लाई करेंगे। ओके।